नमस्कार बराव मैं एक एड़ी जितने भी मेरे शुरू हता हैं सबको पयर चुक्र ब्रणाम कर रहा हूं क्योंकि आपके भिगना मेरी कोई अस्थित्व नहीं मेरा कोई जीवन में हमेजा गोसस करता हूँ कि आपके प्यार से बढ़ा हूं , प्यार से बढ़ा ही रहूं आज ये इवा दिवश है स्वामी विवेका नंधी आज ही के दिन संबोधित किये थे और आज इवा दिवश है और मैं भी जिस तरह स्वामी विवेका नंधी इवाओं के दिल पर राज करते हैं आज भी मैं भी कोशिस करता हूँ कि अपने व्याओं के लिए, अपने भाईयों के लिए, अपने बहनों के लिए, कुछ है साही करूं ताकि मैं जिस तरह आप लोगों ने प्यार देकर मुझे बड़ा किया है, उसी तरह मैं आजीवन ऐसे ही बड़ा होते रहूं जब तक जीओं, आज सब के महबत से जीओं, एक और पूरी दुनिया देखती रही उनको, मैं भी जीरो से ही हीरो बना और आप सब के बदोलत बना, मैं किसी को नीचा गिराना नहीं चाहता, इंडेश्टी में आज तक एक सब कोई भी इंसान मुझे परमोट नहीं किया, मेरे कभी गाने आते हैं हिंदी के हो या भजपुर कि खेसारी भीया का गाना या खेसारी बाबू का गाना या खेसारी जी का गाना या खेसरीया का गाना, इस दिन को रिलेज होगा, आप सब जरूर देखिएगा, बाकि किसी कभी होता है, तो सारे लोग परमोट करते हैं, बद मुझे किसी की जरूरत ही नहीं है, मुझे अगज की फूलों से खुस्बू लेनी की जरूरत नहीं है, ये बनावटी लोग हैं, कि मैं जब से आया हूँ, किसी ने मेरा सपोर्ट नहीं किया, किसी इस्टार ने, दिनेस भीया ने मुझे प्यार दिया था, मनोज भीया के घर पे में रहा भी हूँ, उनका युगदान है म लिए, तो कि उनके घर पे में रहा हूँ, खाया हूँ, तो मैं किसी को भूल नहीं सकता, दिनेस भीया ने पहली फिली मेरी जब रिलिज हुई थी, तो दिनेस भीया ने मुझे सपोर्ट किया था, अपने पाल से पैसा देकर अलोग भीया को, अभी भीया का उगदान से, न गाना रिलिज होता है, या सिनेमा रिलिज होता है, तो सारी भीड जाते हैं कि नहीं उसको चलाना है, तो जाकूर आखे साया मार सके न कोई, मुझे इन कागज के फूलों की जरूरत ही नहीं है, ये बड़ा, मैं आज चार दी से इतना डिश्टप हूँ, तीन दी से कि साइ यार, बोलते तो सब हैं, मैं सुबह सुबही अपने गल्तियों की समा भी मांगा सब से, उसके बावजूर भी मस्ती, मजाक, हसी, आप गाना भी गाते हो तो मेरे जीला को बदनाम करने पे लगे हुए हो सब के सब, कोई गा देता है कि छपरा साही लवंडा, छपरा के लव चपरा सारन जो है, वो तीम जीला को दो जीला उसके कबजे में रहता है, दो जीला का प्यार उसको मिलता है, मैं हर जीला मेरे लिए से करिये, चाहे वो चपरा हो सिवान हो गोपाल हो, मुतिहारी बेतिया, रक्षावल मुझफरपूर से लेकर आरा बकसर बलिया सासाराम, दिहरी रहतास से लेकर, मुझे लगता है कि यूपी लखनाउ से लेकर, बनारस से लेकर, और अरंगाबाद से लेकर, दुनिया की हमारे भजपूरी शमाज को जो लोग प्यार करते हैं, सारे जीला मेरे अपने मा है, अपनी बाप हैं, अपनी बहन है हमारी, चपरा सिवान में सरफ एकहसारी लाली पैदा हुआ, सपरा सिवान गौपल गंज का एकहसारी लाली है, वहां और इनसान नहीं रहते हैं, आप लोग को पता हो ना जी, मैं कभी फ्लेट में नहीं रहा, उसका रिजन जानते हैं क्या है, देखिए, क्योंकि मैं जमीन का आद्मी हूँ, जम इसलिए आज इवा दिवस है, इसलिए मैं लाइव आया कि इवाओं के बदवला थी, आज मैं लिटी चोखा बेच करें, गरीब का बेटा आज यहां तक पहुंचा है, तो अपने इवाओं के दम पे, अपने माब, आपके आसरवाद और अपने बहनों के प्यार से बश्चा नहीं असतक, आप इतने दिस सब के सब महनत कर रहे हों के सारी को खारने के लिए, उतना महनत अगर खुद पर कीए होते तो सायथ कुछ बन गए होते आप लोग, तो मैं कुछ लोगों की बाते कर रहा हूँ, मैं पुरी इन्देस्टी की बात नहीं कर रहा हूं, क हमारी जन्ता है, हमारे लोग हैं, हमारे अपने हैं और हमारे अपनों में पुरी भजपुरी समा जाती है, हमारे सिर्प माँ बाप ही नहीं, हमारे बच्चे ही नहीं, हमारे बीवी ही नहीं, पुरी शमा जाती है जो भजपुरी के समझती है, ये विबाद सुरू होने का एक ही है एक बहुत अच्छा सिनेमा में हम लोग बनाज लिये हैं साइट उस सिनेमा को मुझे नीचा दिखाकर उस सिनेमा को तर्गिट कर किया जा रहा है थाकि वो सिनेमा ना चले दुलहन वही जो पिया मुन भावे अभे भिया से बड़ी प्यार आ गई है अशकर लोगों को प्यार दिखा कर क्या रहा है कुछ मिल जाने वाला है नहीं मिलेने कुछ क्योंकि आपके मेहनत और आपका बिचार धारा ही आपको आगे बढ़ाएगा चम्चाई करने से इंसान बड़ा नहीं होता है ऐसा होता तो यह पुरी जनता को भगवाद जिसको मानता हूँ तो मैं दस चम्चा ही पाल लेता है या किसी का चम्चा बनके अपने जीवन को चला लेता है खाना बनने के बाद ही चम्मच की काम आती है चम्चा का काम सरी खाना बनने के बाद का है तो दुलहन होई जो पियामन भावे जिसके डिरेक्टर रजनी समिस्रा है हमारे जबकि जिन्होंने जो भी सिनेमा उन्होंने बनाया है अच्छा बनाया है भजपुरी को कुछ सीख दिया है उन्होंने भजपुरी में अच्छी सुरुवांत उन्होंने की है अभेभिया उसक यानि कि परसो आप लोगों को ये बताना है कि अच्छी सीनेमा को आप लोगों को चलाना है कि नहीं चलाना है ये मेरी जनता डिसाइड करेगी आप मुझे बरबाद करने पर लगे हो आप कुछ लोग हो आपको क्या लगता है कि आप मुझे बरबाद कर जा लोगे जब मैं कुछ नहीं था न तो भी मुझे जीने की आदत थी जब हमारे पास दस रुपे क्या उकात नहीं थी तब ही मैं बड़ा सा लिंता से जीता थी किसी को मैंने कभी तकलीफ नहीं दी ये पूरी निष्टी जांगती है हो सकता है मेरे बातों से किसी को तकलीफ हुआ हूँ इसके लिए आजीमन सौरी मांगता हूँ मैं आप सबसे जिसको भी तकलीफ हुई होगी लेकि प्रस्नल लिबल पर मैंने किसी को ठेस पहुचाने की कोई कुस्स नहीं कि हाँ कुछ गल्तिया हमसे हुई और सारे लोग मेरे बड़े भाई की तरह है चाहे वो दिनेस भी आहों पौन भी आहों चारभी भी आहों अमनोज भी आहों जितने भी लोग हैं सब लोग मेरे गारजियों सुरूप है इन से हमेशा इनका आधर किया हो मैं अपने सेनियर का हमेशा अपने बाप की तरह पूछता हूँ उसका रिजन जानते है क्या है क्योंकि उनको देखकर मैं बड़ा हुआ हूँ यह सब आप लोगो नहीं सीखना चाहिए क्या शारी से महनत कैसे हो तो है ना एक बार पूछिए का इंडिश्टिए बताएगी आप से जिस महनत कैसे किया जाता है उसका उधारन के सारी लल्यादों होता है लिटी बेचने वाल आदमी ना इश्वर ने सकल दिया ना इश्वर ने परस्णाल्टी दी ना चेहरा दिया, ना अच्छी गाईखी दी गाता भी अच्छा नहीं हो में अब आज बहुत ठीक नहीं है मेरी चाहिद मुझे लगता है लेकि यही अवाज जनता के दिल पर राज करता है क्योंकि जनता मुझे प्यार करती है आपको अच्छा लगता है नहीं लगता है मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको कितना अच्छा लगता हूँ मैं आपके अच्छे लगने से मेरे जीवन नहीं चलती है क्योंकि आप भी उस जनता को अच्छा लगते हूँ तभी आपको सपोर्ट करती है जनता अच्छा काम पर फोकस करेंगे तो साइद हमें समिधान सिखाना बन करें आप लोग हमें समिधान में जाने की जरूत नहीं हमारा समिधान और हमारा करम हमारा धरम हमारी जीवन हमारी खुशी हमारी दुख जो भी है हमारी जनता है जिसके बदावलत मैं आज यहां तक पहुंचा हूँ उस सिनेमा को आप रोक नहीं सकते हैं चलने से और यह परसो मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ जितने लोग मुझे मुझे मुहबबत करते हैं जो नहीं करते हैं मैं उनके लिए भी द्वाई करता हूँ कि इशुवर उनको हमेशा उन्नती दे, सुक सांती दे उनके जीवन में हर वो चीज़े आए जो मुझे गाली देते हैं वो भी मेरे प्यारे भाई हैं उनको लगता होगा कि मैं गलत हूँ तो उनको गाली देने से मैं कभी नहीं रोग सकता है उनको लगना चाहिए कि हाँ मेरा भाई गलत है बट मुझे ऐसा लगता है कि आज इवादिवस के दिने मुझे लाइब आने की जरुवती से ले पड़ी कि मैं आज कल रात अपने मां को लेके आया बंबे मां का तवियर ठीक नहीं रहता है तो गहां पे ठंडा भी है तो मैं अपने ममी पापा को बहुत प्राहर करता हूँ क्योंकि दुनिया में बीबी दुबारा आ सकती है मां बाप दुबारा पैदा किया नहीं जा सकता है हमारी बीबी मुझे छोड़के चली जाएगी तो साइध हम अपने दूसरी साधी कर सकता हूँ बेटा पैदा नहीं होगा दूसरा बेटा पैदा हो सकता है हम टाइम दे दे अपने फैमिली को तो बट मा को हम पैदा नहीं कर सकते पीता को पैदा नहीं कर सकते इसलिए मुझे लगता है कि माबब का प्यार जीवन में उससे बड़ा प्यार कुछ होता ही नहीं तो कोसे साब भी करिएगा कि माँ से बढ़कर और बीता से बढ़कर बीबी के बातों में आकर कभी माँ को तकलिप मत दीजिए अपने पीता को कभी तकलिप मत दीजिए तो बस मैं रिक्वेश्ट करने आया हूँ आप सबसे कि 14 तारी को हर जगा मेरी सिनेमा रिलिज हो रही है और उस सिनेमा को रोकने की यह साजिस्ति की ताकि खेसारी को हम दुनिया के नजर में गिरा दे और इसका सिनेमा एक खुबसूरत सिनेमा जो कि बहुत दिन बाद इतनी अच्छी एक सिनेमा बनी है जो कि एक परिवार से टच है एक एक ऐसे एक एक चाटी के मार नहीं है भाई इसमें इसके बावजूद भी लोगों ने इतना प्यार दिखाया है उस सिनेमा के प्रति यह आप सब का बढ़पन है कि हमारी सिनेमा अच्छी कहानी उसे चलती है क्योंकि हमारे घर में इतनी अच्छी कहानी इसलिए मैं आज अपने युआउं के लिए आया अपने भाईयों के लिए अपने बहनों के लिए आया में लाई क्योंकि आज इवादिवस है और स्वामी बिवेका नंद के ही बिचार धारा पे मैं चलता हूँ मैं करंपे भी स्वास करता हूँ विबाद पे नहीं किसी को नीचा दिखाने के लिए मजाक नहीं उड़ाता मैं उसका जबकि मैंने अपने गलतियों की छमास सुबा सुबा उच्पे ही जब मुझे रेलाई, जब मुझे पता ही लें दो बोला है बोलना कुछ और बोला कुछ और गया था उसके लिए मैंने शौरी बोला था उसके बावजूद आप लोग हस हस के और मजाक उड़ा रहे हों क्यों उससे चार सिनेमा ज्यादा मिल जाएगी आपको बना तो लोगे बेशने के लिए भी तो इस प्लेटफर्म चाहिए यहां तक रह गई अभे भीया का सवाल निसान तो जवल का सवाल तो यह मेरे अपने हैं अपने थे अपने रहेंगे और इनके पास मैं काम के वज़े से नहीं हूँ उतनी मुहबबत और उतना सलिंता और उतना प्यार इनको देता हूँ अगर वो मुझे बेटा मानते है तो उनको मैं अपना बड़ा भाई और फादर ही मानता हूँ संसकार के मामले में मैं संसकार को सबसे उपर रखता हूँ उसके बादी पुरी दुनिया और ये हमारा भज़पुरी संसकार की ऐसी पुतला है कि हमने अपने रिष्टों को काइम रखने के लिए पर्म तवहार बन कि इसी पर्व के होज़े से, इसी तेवहार के होज़े से कम से कम हम उस रिष्टे को हमेशा याद रखेंगे, उस समास का बेटा हूँ, आप लोग जमीन देख रहे हैं न ये, ये नहीं कुछ लोगों को लगेगा जिखे सारी अपना बंगला दिखा रहा है, नहीं, ये बंग मेरी आवकात पता है कि मेरी आवकात क्या है, मैं कितना भी उचा ओड़ जाओं, लेकि लेंडिंग मुझे किसी एयरपोर्ट पर ही होना पड़ता है, तो बस मैं आप सब से रिक्विस्ट करना चाहता हूँ, कि पर्षो मेरा एक सिनेमा रिलिज हो रहा है, जिस सिनेमा को खत मस्ती में ले लिए उसको, चमचाई का हद होता है यार, आटिस्ट होना कलकार होना कलकार बनो ने चमचा क्यों बन गए, क्या हो जाएगा, कोई पडूसर किसी का जीवन नहीं बनाता है, आप खुद अपना जीवन बनाते हो, और हम कलकार किसी पडूसर का जीवन नहीं बन हम किसी पर दूसर का घर नहीं चलाते हैं, हम एक दूसरे के पूरक हैं, हम एक दूसरे के सहयोगी हैं, हम एक दूसरे के दिल में रहने वाले लोग हैं, चमचाई से जीवन चलता है, कलकार बनो ना, सच्चे कलकार, सरस्वती के पुत्र है, पुत्र बनो आप, सरस्वती के भाई जी नहीं खराब कर रहा हूं अपने समय, जैराम राय जी, भया प्रणाम भया, मैं किसी के बारे में सोच नहीं रहा हूं, क्योंकि ये साजिस जितनी हुई है, वो मुझे नीचा गिरानी का साजिस नहीं था, ये जो भी है, ये नीचा गिरानी के साजिस नहीं थी मेरी, मुझे कोई क्या नीचा गिराएगा मैं आज भी बच्चा हूँ कल भी बच्चा था और मैं अपने जनता के गोद में बैठता हूँ सबका बेटा हूँ मैं लाडला हूँ किसी के नीचा गिराने से मेरी अस्तित्व नहीं बरबाद हो सकती क्योंकि मुझे नीचा क्या गिराओगा क्यों तो देखो ना जमीन पर ही हूँ जमीन का आदमी गिरता है क्या अरो दिखा दो देखो भाई यह जमीन ही देखो यह देखो तो जो आदमी खोदी जमीन पर हो उसको अपनीचा क्या गिराओगा मैं सब जो जिनको बड़ा मज़ा रहा है नहीं उनके लिए ही बोल रहा हूँ गया तो बस खुद पे फोकस कर लो या अच्छी बाते हैं खुद पे मैंनत करो कि तो साइद मेरे आसपास खड़ा हो जाओ मेरे लकीर को मिटाने वाले सारे मिट गया और मिट भी रहें धिरति मिट भी जाएंगे क्योंकि मैं भगमान नहीं मैं पुजारी हूँ सरधा का फूल अपने जनता के शर्णों में चड़ाता हूँ अपने लोगों में चाहे हूँ वहाँ जात काउंट नहीं करता कि मैं किस जाती से बिलूं करता मैं क्या हूँ मैं बिहार का बेटा हूँ मैं यूपी का लाडला हूँ मैं जर्खंड का एक सम्मान हूँ जहां जहां भजपुरी बोली जाती हूँ वहाँ लोगों के दिल में गोद में बैठने वाला एक पुत्र हूँ उसको कैसे गिराओगे जिसको पुरी दुनिया ने अपने गोद में बैठा लिया है तो मुझे गिराने सच्छा है कि आप खुद के बारे में सोच लो और मेरा सिनेमा मैं अपने जनता से बस निवेदन करता कि मैं जानता हूँ कि कोई आदमी मेरे सिनेमा के बारे में एक मिलट लाइब नहीं आया होगा और नहीं कोई आएगा बाकी लोगों का कुछ रिलिज होता है तो सारी पुरी इंडेस्टी लग जाती है कि भाईया नहीं ऐसा किया बबुआ नहीं ऐसा किया आप लोग सपोर्ट करिये सारे लोग भीड़ जाते हैं कि उसको सपोर्ट करके उसके चीजों को चला दे लेकि कागज के फूल से खुसबू नहीं आती इनके सपोर्ट करने से आप चीज नहीं दिख सकते सपोर्ट उनका चाहिए जो आपको पैदा किया है वो हमारी जनता आपको बढ़ना होगा तो आप जनता के सपोर्ट से आगे बढ़ सकते हैं किसी स्टार के सपोर्ट से नहीं और किसी कलाकार के सपोर्ट से नहीं जो खुद का अस्तिव तो पैदा नहीं कर सकता वो किसी और का क्या करेगा हम किस से मदद मंगेंगे किस से मंगो मदद मैं कि हां मेरा सपोर्ट करो मुझे जरूरत नहीं किसी आर्टिस्ट की कि मुझे सपोर्ट दे दो फेस्बुक पे आके मेरे बारे में बोल दो कि मेरा एक गाना रिलीज हो रहा है सौरी मत बोलना भाई मुझे नहीं चाहिए क्योंकि इसके बोलने के लिए मेरी जनता है मेरी जनता खुधी इतनी एक्टिव आ इतना प्यार दे लेती है अपने आप लोग बोलते हैं कि भाईया का गाना आया है मेरे प्यारे जितने भी मेरे भाई लविव दिखा दो इनको भी बता दो कि चौदा तारी को क्या करना है आप सब को चौदा को इतना हॉल में टिकट बिलेक तो करा ही दो इस करोना काल में भी मैं चाहता हूँ कि न कि टिकट बिलेक करा ही दो इतना टिकट बिलेक करा दो कि क्योंकि मैं जानता हूँ ये मुझे नीचा नहीं गिराना था भाई इनके दिमाग में तो कुछ और चल रहा था कि एक अच्छा सिनेमा बन गया है उस सिनेमा को हम बर्बाद कर दे कि सारी को नीचा दिखा दे कि सारी को लोगों के नजर में गिरा दे तो साथ सिनेमा भी नहीं चलेगा के साजिस चल रही है और ये कुछ लोगों की साजिस है आप समझ सकते हैं कि कि कितने कितने लोग होंगे लोगों को तो पता चले गया होगा मुझे बोलनी की जरूत नहीं है आप लोग तो इतने समझदार हैं कि वोट सत्ता ही समझ में आ जाता है कि बेटा मामा कहेगा लड़ लोग शम्मानित लोग हैं, बस काम पर फोकस कर लीजिए, हमारे फोकस करने से कुछ होने वाला नहीं है, जीवन में कुछ करना है तो खुद खुद फोकस करें, और मेरे सिनेमा को आप क्या बरबाद करो लिए, बड़े सिदत से काम करता है, लंदन में ठंडी में मरमर के मैंन उस सिनेमा को की आरजनी समिस्रा ने, अभे भैया ने, शान तुझवल ने, सारे लोग शमीर अपताब ने, सब ने इतनी मेहनत की यार, बासूदा हमारे केमरा में, सब ने, सब ने, हमारे हिरोई, जितनी, दोनों हिरोईनों ने जम के मेहनत की, सब ने मेहनत की आपना, हें दिखा रहे हैं थाकि कि सारी के हम नीचा दिखा देंगे तो साइद दुनिया सिनेमा को इनिशियल नहीं देखिए अब मैं आज इवा दिवस्पे मैं अपने इवाउं से कुछ मांगना चाहता हूं कि तकलीप में में सारे बाते बोल रहा हूं मैं आता लाय बड़े हासके आता हूं मैं आप लोग भी जानते है कि मेरे जीवन में मस्ती ही सब कुछ है ठौब करता हूं मस्ती है तो मैं जाता हूँ कि यह जितने लोग सपोर्ट करते हैं मुझे किसी आज तक आप लोगों ने देखा होगा कि कोई कलाकार मेरे लिए कभी वेडियो नहीं बनाए कुछ जो मेरे भाई जो मुझे प्यार करते हैं बैसारी मेरे बारे में बोलते हैं कि मैं उनकर सम्मान भी करता हूँ कि मेरे प्यारे भाई है और उंकर बोलते हैं कि कि वो मुझे मिला है वो नहीं जानता है और मैं अपने जनता से रूब और रू मिलता हूँ उसका रिज़ें है एस्टडम दिमाग में नहीं, परदे पे है, मुहबत परदे पे नहीं, वो इनके बीच में है, परदे पे आप मुहबत देखते हूं, वो इस क्रिप्ट के हिसाब से होता है, लेकि मैं रियल में अगर मुहबत किसे से करता हूं, तो आप सब जनता और मेरी, आप मंदिर ही नह कि कोसिस करता हूं मेहनत तो आज स्वामी विवेकानन्त के बीचार धारा के साथ ही चलता हूं मैं जीरू से हीड़ो बनाऊ न गरीवी मैंने देखी है मत खीचो ठांग मेरी मत बनाम करने की कोसिस कर रहे ठीक है और जहां तक सिनेमा दुलहन ओही जपिया मन भावे अभे भिया के बैनर की सिनेमा यसी फिलिम की है खेसारी लाल या दो उसमें एक्टर हैं रजनीस मिस्रा डिरेक्टर हैं और निशावन तुझे वल हमारे भाई है जो कि उस सिनेमा को डिस्टिवीटर है और बिहार में नहीं पुरी इंडिया मेरे लिए जो रही है, तो मैं पुरी, जहां जहां भी बज़, पुरी समाज के लोग मुझे महबत करते हैं, कल बता दो यार, लीज बता दो, कल ऐसा कुछ कर डालो, कि इनको समझ में आए, कि जाको राखे साया मार सके नको, और मेरे साया आप सब हैं, और इनको बत कुछ रहे हैं, नए साल की धेर सारी सुपकावना, शौदा को बताईए कि आप मुझे कितनी महबत करते हैं, लाठी चार्ज नहीं होना चाहिए, बस ब्लेक टीकट होना सही है, लव यू आल, तूट परो, अपने प्यारे बेटा के लिए, अपने भाई के लिए, लव यू हुआ